चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन भी दबाएं ताकि आपको नए वीडियोस की सूचनाएं मिलती रहें। जय संतोषी मां। दोस्तों, आपका स्वागत है। आइए जानते हैं आज आपकी राशियां क्या कहती हैं और आपका दिन कैसा रहेगा। शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से। 14 अगस्त 2024 बुधवार। तिथि श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि, जो सुबह दस बजकर चौबीस मिनट से शुरू होकर अगले दिन सुबह दस बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगी। नक्षत्र ज्येष्ठा नक्षत्र, जो दोपहर बारह बजकर बारह मिनट से शुरू होकर अगले दिन दोपहर बारह बजकर बावन मिनट तक रहेगा। योग वैधृति योग, जो शाम चार बजकर पांच मिनट से शुरू होकर अगले दिन दोपहर दो बजकर अट्ठावन मिनट तक रहेगा। करण तैतिल करण, जो सुबह दस बजकर चौबीस मिनट से रात दस बजकर बत्तीस मिनट तक रहेगा। इसके बाद गिरिजाकरण अगले दिन सुबह दस बजकर सत्ताईस मिनट तक रहेगा। सूर्योदय सुबह छह बजकर छह मिनट, सूर्यास्त शाम छह बजकर छप्पन मिनट। राहुकाल दोपहर तीन बजकर चार मिनट से पांच बजकर दो मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर पांच मिनट से बारह बजकर छप्पन मिनट तक। चंद्रमा वृषभ राशि में संचार करेगा। सूर्य कर्क राशि में रहेगा। Vrischik Rashi 14 अगस्त 2024 बुधवार। आज आपका नाम होगा और आपको प्रसिद्धि भी मिलेगी। आप तर्क के स्थान पर अपने दिल की आवाज और प्रवृत्ति के आधार पर फैसले ले सकते हैं, लेकिन वे वित्त के मामले में भी लाभकारी साबित होंगे। आप इन दिनों फैसले लेने में सबसे अधिक महत्व अपने मन की आवाज को देते हैं, लेकिन आपको भविष्य की बेहतरी के लिए वर्तमान समय में कुछ आराम को छोड़ना होगा। आपका परिवार आपकी पेशेवर सफलताओं का जश्न मनाने के लिए तैयार है। अपनी पदोन्नति या वेतन में वृद्धि का पूरा आनंद लें। धन प्राप्ति की संभावना है। गलत निवेश से बचें और जरूरत पड़ने पर सतर्क रहें। आपके प्रियजन या पड़ोसी किसी परेशानी का सामना कर सकते हैं। चारों ओर सकारात्मक ऊर्जा के कारण आज का दिन किसी भी कार्य के लिए उपयुक्त है। जिस सफलता को आप लंबे समय से पाना चाहते थे वह आज आपको मिलेगी। परिश्रम से अपने सपनों को पूरा करें। यदि लोग आपके लक्ष्य पर हंस नहीं रहे हैं तो समझें कि आपका लक्ष्य बहुत छोटा है। चंद्रमा के वृश्चिक राशि में आने से विपरीत परिस्थितियों के प्रति अपनी अनुकूलन क्षमता में सुधार लाने पर ध्यान केंद्रित करेंगे। समस्याएं जीवन का हिस्सा हैं, लेकिन हमें उन्हें अपने ऊपर हावी नहीं होने देना चाहिए।
एक सकारात्मक दृष्टिकोण रखें और यह कठिन परिस्थितियों को खत्म करने में आपकी क्षमता में सुधार करेगा। आप अपना जीवन पूरी तरह से जी सकते हैं। सकारात्मकता को आकर्षित करने के लिए नीले रंग का कुछ पहने। सुबह का समय आपके लिए अच्छा रहेगा। अपनी खुशियों को दूसरों के साथ साझा करना आपकी सेहत को भी बेहतर करेगा, लेकिन इसे नजरअंदाज करना बाद में भारी पड़ सकता है। आपके मन में जल्दी पैसे कमाने की तीव्र इच्छा पैदा होगी। दोस्तों, आपके निजी जीवन में जरूरत से ज्यादा जल्दबाजी करेंगे। आपकी प्रेम कहानी आज एक नया मोड़ ले सकती है। आपका साथी आज आपसे शादी को लेकर बात कर सकता है। ऐसे में कोई भी फैसला लेने से पहले विचार अवश्य करें। खुद को व्यवस्थित करने के लिए यह अच्छा समय है। रचनात्मक परियोजनाओं पर काम करें, क्योंकि दूसरों को मनाने की आपकी क्षमता आपको काफी लाभ पहुंचाएगी। आपका जीवन साथी आपको पाकर खुद को भाग्यशाली मानता है, इसलिए पलों का भरपूर आनंद लें। विभिन्न गतिविधियों में आपकी भागीदारी बनी रहेगी और प्रभावशाली लोगों के साथ लाभदायक संबंध स्थापित होंगे। युवा वर्ग को अपने करियर से संबंधित विशेष समाचार मिलने से राहत मिलेगी और नए अवसरों के कारण उत्साहित महसूस होगा। नई बातों पर ध्यान देने से आपकी सोच में सकारात्मकता आएगी और रिश्तों की नकारात्मकता दूर होगी। पैसों से संबंधित काम पूरे होंगे और लाभ भी होगा। विदेश से संबंधित काम पर ध्यान दें, इससे बड़ा फायदा हो सकता है। रिश्तों को सुधारने के लिए अपना अहंकार दूर करें। कुछ उलझने भी रहेंगी, लेकिन तनाव लेने की बजाय शांतिपूर्ण तरीके से समस्याओं का समाधान निकालें। जोखिम भरे कार्यों से दूर रहें, क्योंकि नुकसान होने की संभावना है। वाहन चलाते समय भी सावधानी बरतें। लव लाइफ की बात करें तो आपका पार्टनर काफी तनाव में हो सकता है और उन्हें संभालने के लिए आपको अपनी सारी समझ और सहानुभूति का उपयोग करना होगा। अगर आप भी भावनात्मक होकर प्रतिक्रिया देंगे तो स्थिति बिगड़ सकती है। अपने पार्टनर को संभालने के लिए कुछ समय तक अपनी भावनाओं को काबू में रखें। अपने व्यस्त जीवन से छुट्टी लेकर आज आराम करें। यह समय अपने साथी के साथ बिताने के लिए उपयुक्त है, क्योंकि अपने प्यार की गर्मी से आप हर गलतफहमी को पिघला सकते हैं। कोई यात्रा की योजना बनाएं ताकि मनोरंजन के साथ-साथ अच्छी कंपनी भी मिल सके। कड़ी मेहनत और अन्य कार्यों के लिए आज का दिन बेहतरीन है। अपने प्रेम संबंधों को नजरअंदाज न करें। अपने साथी के साथ खरीदारी करने या फिल्म देखने जाएं और उन्हें अपने जीवन में उनके महत्व का एहसास कराएं।
जितना अधिक आप अपने संबंधों में प्रयास करेंगे, उसका प्रभाव लंबे समय तक आनंद देगा। करियर की बात करें तो आज आपको अपने परिश्रम के अच्छे परिणाम मिलेंगे। आपकी कड़ी मेहनत और कला आपको नए कीर्तिमान स्थापित करने में मदद कर सकती है। भाई बहन की परेशानियां और आपके पिता पर आया संकट आपको चिंतित कर सकता है, इसलिए यात्रा की योजना को आज रद्द करना ही बेहतर होगा। कार्यस्थल में मिली प्रसिद्धि आपको लंबे समय तक भौतिक सुरक्षा और सफलता प्रदान करेगी। आगे बढ़ें और अपने सपनों को पाने के लिए आज का दिन बेहतरीन है। कुछ अप्रत्याशित करियर और नौकरी के अवसर भी मिल सकते हैं। जीवन में उपलब्धियों से अधिक आपका दृष्टिकोण मायने रखता है। आज आपको अपना कठोर और मजाकिया दृष्टिकोण बदलने की जरूरत है। बेहतर होगा कि आप लोगों की भावनाओं से संबंध स्थापित करें और यह जानने की कोशिश करें कि वे क्या चाहते हैं और कौन सा रास्ता उन्होंने अपनाया है। ध्यान देने योग्य बात यह है कि आपको समझना होगा कि चीजें कैसे कार्य कर रही हैं, बजाय इसके कि आप अपना तरीका अपने सहकर्मियों पर थोपें। यदि आप किसी भी प्रकार की रक्षा सेवा में जाना चाहते हैं तो आज का दिन इस प्रकार के आवेदन के लिए श्रेष्ठ है। आज का दिन आपके लिए सफलता का मार्ग प्रशस्त करेगा। व्यापार में कोई रुका हुआ आय का स्रोत फिर से शुरू हो सकता है। अपने संपर्कों को बढ़ाएं और विज्ञापन और विपणन से संबंधित गतिविधियों को मजबूत करें। सरकारी नौकरी में आपको उच्च अधिकारियों से कोई शुभ समाचार मिल सकता है। कार्यक्षेत्र में अपने बॉस से किसी भी विवाद में पड़ने से बचें, इससे आपकी तरक्की की राह में आ रही बाधाएं दूर होंगी। व्यापार में लगे लोगों को अच्छा लाभ मिलने की संभावना है। वैवाहिक जीवन सुखमय रहेगा। ससुराल पक्ष के किसी व्यक्ति से धन संबंधित मदद मिल सकती है। व्यवसाय की योजनाओं पर पूरा ध्यान देने की आवश्यकता है। सेहत की बात करें तो आज आप त्वचा और दांत से जुड़ी समस्याओं से परेशान हो सकते हैं। अपने आहार में हरी सब्जियां, दूध, फल और दूध से बनी चीजें शामिल करें। एलर्जी की संभावना बनी हुई है, इसलिए एलर्जी करने वाली चीजों से दूर रहें। अपनी सेहत और सुंदरता को बनाए रखने के लिए भोजन और व्यायाम पर ध्यान देना बहुत जरूरी है। आज का उपाय, गरीबों को दान पुण्य करें, यह बहुत शुभ रहेगा। गणेश जी की विधिवत पूजा और आराधना करें। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ें। आपका दिन शुभ हो।